नमस्कार जहें दोस्तों दोस्तों एक बहुत बड़ी development हुई है पाकिस्तान के हवाले से और यह काफी बड़ी news है जिसे कि सारा international media पाकिस्तान मीडिया और इंडिया का मीडिया बहुत ही रिपोर्ट कर रहा है बेसील हुआ यह है कि जो पाकिस्तान इस बंदे को नॉमिनेट क है लगना करें तो उसका नाम है मसूद खान मसूद कान एक पाकिस्तान काफी हाज प्रफाइल नाम है और यह यूएन में पाकिस्तान का permanent representative के छोका है और Ambassador to China में रहे चुका है और ये P.O.K. का President में रहे चुका है अब मुझे एक चीज समझ में नहीं आई कि जो बंदा P.O.K. का President है चुका है वो अपने demotion क्यों करवा के Ambassador to US लगना चाहता है खैर अब इसे और reject करेंगे या क्या करेंगी युए सरकार इसमें कोई भी development होगी हम आपको बताते रहेंगे लेकिन basic खबर ये है कि इसका नाम pause पे क्यों डाला और किसके कहने बेडाला लगारा बड़ी खबर ये है कि जो Scott Berry है जो Senator है Pennsylvania के उन्होंने एक letter लिखा है Joe Biden को और उन्हें बड़ा है clear उसमें लिखा है कि ये जो बंदा है मसूद खान ये जिहादी mindset का बंदा है और as a president of P.O. के ये बंदा हर एक वो activity जिसमें की अतंकवादी लोग कश्मीर में जाके पहलाते थे उसको support करता रहा है उनके support में ये नारे लगाता रहा है और बहुत सरी ऐसे activities को support करता रहा है तो जो Scott Berry है उन्होंने क्या लिखा है मैं आपको समझ में आए So Scott Berry लिखते है While I am encouraged that the state department has reportedly placed a pause on approving Masood Khan as a new ambassador from Pakistan A pause is not enough I urge you to reject any diplomatic credentials presented to you by Masood Khan and reject any effort by the government of Pakistan to install this jihadist as Pakistan's ambassador to United States तो इसमें बहुत एक clear उन्हों लिखा है देखो basically ये जो बंदा है Masood Khan ये सारी ऐसी activities को जिसमें की कश्मीर में आतंगवाद पहलता रहा है इसमें जो एक आफिया सिद्धी की जो लेडी अलकाइदा थी उसके ओपर जो भी cases चल रहे थे उसको भी support करता रहा है उसको उसके हक में नारे लगाता रहा है ये बंदा तो इसका जो mindset है वो जिहादिस्ट है और अगर वो हाँपे ambassador बन गया तो ये फिर से उन activities को और ज़्यादा तेज कर देगा तो ये डर है जिससे बड़े ही clearly उसने लिखा है Scott Perry ने कि इस बंदे को reject करना चाहिए क्योंकि ये बंदा ठीक नहीं है जो तुमारी state की जो strategic policies होती है यूएस की और उसके लिए भी अच्छा बंदा नहीं है उसको भी ये गलत तरीके से आगे बढ़ाएगा और कश्मीर का जो राग है उसको फिर ला पाएगा और उसको जो भी आतंकवादी activities है उसको support करेगा तो इसको reject होना चाहिए अब देखने वाली बात ये है कि इसमें पाकिस्तान का stance क्या होगा पाकिस्तान का stance तो एक ही हो सकता है यह तो इंडिया ने कराया है इंडिया नहीं चाहता कि मसूद खान यहाँ पर ambassador बने इंडिया का इसमें हाथ है इंडिया के lobby शामिल है बला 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 अब मुझे एक चीज़ समझाओ यार कि इसमें इंडियन लाबी अगर शामिल है भी तो क्या गलत है वो बंदा जो इंडिया में टर्रेजम को सपोर्ट करता है देखो इसमें एक और वर्ड है इसमें लिखता है जो स्कॉट बेरियंग का जो लेटर उसमें लिखा है मसूद खान घाज प्रेज़ बोथ टर्रस्ट एन फोरन टर्ररिस्ट ऑगनाज़ेशन हैं क्लूडिंग हिजबूल मुझाहिदीन यह बंदा टर्रिस्ट को और टर्रिस्ट ऑगनाज़ेशन को सपोर्ट करता है इसने सपोर्ट किया उस बुरहान वाले को जिसने इंडिया में इस माइंडसेट का बंदा है कि यह जहाद और जहाद से जुड़ी चीजों को यह बहुत सपोर्ट करता है उनके लिए स्लोगन लगाता है उनके बड़ी-बड़ी बाते करता है तो इस बंदे को क्यों ना स्टॉप किया जाए देखो आज दुनिया आतंकवाद से जूज रही है हर बंदा परिशान है आतंकवाद को लेकर जो चाइना का भी स्टैंड है ना वीगर्स को लेकर उसमें यह है कि जो वीगर्स है वह काफी जादा इंस्पायर हुए थे इस आतंकवादी घटनाओं से और आतंकवादी घटनाओं के कारण वहां पे काफी बढ़ गए था आ बढ़ने नहीं देना चाहिए और इसी लिए उसने हर वीगर्स को बंद किया हुआ है नजर बंद किया हुआ है या उसको रिहाब कैप जो कैंप होते हैं वहां पर रखा हुआ है और अगर इस स्टैंड को अगर आप सपोर्ट करते हो जिहादिस माइंड सेट को तो क्यों इ इसको बहाल होने दे अगर इंडिया ने किया है तो बहुत अच्छा किया है और ऐसा ही होना चाहिए जो भी प्रपेगेंडा उसके खिलाफ हो उसको इंडिया स्टॉप करें अब इसमें एंगल आता है इम्रान खान का भी है बैसी लिए हो क्या रहा है अब बहुत एक कम टा जो अशेंशल चीज़ें हैं वो अवाम के पहुत से भार हो चुकी है अवाम में अब बहुत ही नेगेटिव फीलिंग है इमरान खान को लेके और ये फीलिंग भी है कि इमरान खान ने समझोता कर लिया है कश्मीर के उपर में या कश्मीर को बेच दिया है या कश्मीर को इसलिए वह ऐसे बंदों को सपोर्ट कर रहा है जो आतंक वाद को प्रबोट करते हों जो ज्यादिस माइंडशेट के हों क्योंकि यह चीज यह चूरन बहुत ही सूट करता है पाकिस्तान को और पाकिस्तान में बहुत एजली चीज़ें बिग जाती है क्योंकि अपनी सारी ना तो यह चूरन उसने फिर दिया है कि उसने इस बंदे को मसुद खान को क्योंकि यह बंदा कश्मीर के जो टेरिस्ट गूप से कश्मीर में जो सारे जो टेरिस्टों को सपोर्ट करता रहा है और अगर यह बन गया तो फिर से वो उनकी बाते शुरू कर देगा तो होगा क्या जो सारे नाकामिया है वो इसके पीज़े चुप जाएगी और अवाम में एक इस तरह से न्यूज जाएगी या इस तरह से पैगाम जाएगा कि यार इमरान खान ने कश्मीर इले कुछ तो किया यह एक एंगल और दूसरा है इमरान खान का इसमें यह बिसिकली एक बहुती सोच समझी शाजेस मैं बोलूगा यह बहुती एक सोच समझी स्ट्राडिजी है इमरान खान की जिसमें अपने आपको यह प्रूफ करना चाह रहा है कि वह वाकि कश्मीर को लेके बहुत सीरिस है यह उसमें वो काम कर रहा है दगो इसका बन में दोतिन पॉइंट बहुत इंपॉरंट है बिसिकली क्या है कि इस तरीके के कोई भी नॉमिनेशन जो भी कोई गवर्वेंट करती है उसमें इस तरह के पॉज लगते नहीं है और अगर इसमें पॉज लगा है और यह रिजेक् का अगर वो नॉमिनेशन देता है तो उसका बहुत बड़ा यह अपमान या मैं बहुत बड़ा इंसल्टी मैं बोलूँगा क्योंकि कोई सरकार बोल रही है यार हमारे बंदे को रुखो और दूसरा कंट्री बोल रहा है कि यार चला में नहीं चीए क्या गरना है इस गा कौन ह यह बहुत बड़ा एक सेट बैक होगा इमरान खान के लिए फिर दूसरा पॉइंट यह है कि इसमें इमरान खान प्रेशे डालेगा कि भाई नहीं इसे रखो तो रहे रेजिवेशन होंगे इसमें कि भाई नहीं इसे रखो लेकि मुझे लगता निया इसको रखा जाएगा तो यह थपड़ मा रहा है यह सरकार ने इमरान खान के मुझे उससे उसके अवकाद दिखाई है कि तू था ना वो जिसने बोला था आप्सुबलेट नॉट ॉट तो यह पकड़ अपना बंदा नहीं चीह है हमें सो एक ये दूसरा एंगल भी हो सकता है इसका कि यूएस ने एक आंसर दिया है इम्रान खान को और उसकी असली आउकाद बताई है कि अगर तू अगर पीम भी है तो हमारे ले किसी गिंती में नहीं है क्योंकि तू पाकिस्तान का पीम है तो ये दो बड़े-बड़े सेट बैक्स मुझे जो जरजा आ रहे हैं कि एक तो ये जवाब है एपसूटली नौट का पाकिस्तान को और दूसरा ये कि पाकिस्तान का जो बंदा अगर ये रिजेक्ट हो जाता है तो पाकिस्तान के पीम इम प्रिवरान खान इसका क्या एक ले जाएगी उसकी अवाम में उसके क्या कर्डेंशल रे जाएंगी उस पर क्या ये लोग भरोसा करेंगे ले जो बंदे को नॉमिनेट किया उसह बंदेब को रेज हैं उस प्लह वैलिए हाले कि उसके प्लिभ परनें बेख स्थयुम्रम देक फिर भी आपस चले गए थे वो तो हाला कि कुछ वैल्यू तो है नहीं इम्रान खान की तो ऐसे को बहुत बड़ी बात नहीं है बहुत बड़ा कोई तुफानी तूट गया कि यह हो गया या वो हो गया ज्यादा इंडियन को खुश होने की जूरत नहीं है क्योंकि तुम कर लूँगा कि बहुत बड़ा एक थपड़ है यह इम्रान खान के मूपे एपसलूटली नॉट का आंसर है यह यूएस का इसमें एक बात सोचने की एक और यह है कि जब इसका नाम सेजेशन के लिए डाला था आगे मसूद खान का तो जो हां के जो बीरोकेट्स हैं वो बे इंटरनेशनल कम्यूनिटी में तो मुझे तो लगता है कि यह सोचे समझी एक स्ट्रेडिजिक चाल थी प्यूरक्रेसी की पाकिस्तान के पीम इमरान खान के खिलाफ क्यूंकि अगर यह जानबूच के किया गया है कि उस बंदे का नाम नॉमिनेट किया जाए जिसके की ऊप पर पॉसिबिलिटी यह है कि 100% वहां से रिजर्वेशन आएंगे रिस्ट्रिक्शन लगेंगे तो जानमोच के उसको रुस्वा करने के लिए हो सकता है ब्यूरक्रेसी ने यह नाम सजेस्ट किया हो क्योंकि इमरान खान को आज की पाकिस्तान में को पसंद नहीं करता चाहे है वो कोई बड़ा आर्मी मैन हो चाहे वाकी एलीट हो या अवाम तो यह तो मुझे स्ट्रेजिक के चाहल लगती है ब्यूरक्रेसे की जो इमरान खान को थपड़ पड़ा है देखो बेसिकली इसमें अगर देखो तो हर जगा विन में नहीं है इसमें बेसिकली हार सिरफ ए आपके लिए बakte psychanja पढ़ेगा हम जो नाम सजेस्ट करेंगे के है आपने आवाम को दुखी किया हुआ हैं आपने आवाम के चीजों को बहुत मह Oprah बढ़ा दी है आपने पाकिस्टान को बत से बत्तर कर दिया है तो हम भी आपकी इजब को बत से बत्तर करके रहेंगे तो ये मुझे एक point समझ में आया कि इस तरह से भी हो सकता है तो basically ये सारी situations है जो मैं सोच पाए अपने जहन में ये सारे angles हो सकते हैं इस खबर को लेके आपकी क्या राय है हमें comment करके जरूर लेकिए बाकि इस video में इतना ही Thank you for watching our video जय हिंद जय भारत